हेलो डियर स्टूडेंट वेलकम बैक, आज जासी करांगे अपनी ग्रामर दे विच्चो मुहाबरे, बुक है साधी परंबीर पंजाबी व्याकरन अते लिखन कला, पिछली वीडियो दे विच्चो असी इस बुक दे विच्चो एप्लिकेशन दे स्टोरी किती सी, आज जासी करांगे मुहाबरे, अपनी बुक खोलो, पे नमबर देखो, अपनी बुक दा 82, इह है मुहाबरे, बच्चो असी के बारी जीहे शब्द समुहादी बर्तो कर दे हां, जिना दे अर्थ, शाब्दिक अर्थां तो बखरे हुन दे हां, मतलब ओना दे जो शब्द है वो होर है कि ओ ना दे अर्थ जड़े हैं, वो कोई होर निकल दे है, एक्सेंपल देखो एक थे, जिमें चांदी दी जुत्ती मारना, चांदी दी जुत्ती मारना तो पाव की है, कि किसे मनुक न्व चांदी दी जुत्ती नालकुटना नी, बलकि उस नु रिश्वत देनी हैं, पाशानू सुन्दर ते प्रभाप शालि बनाऊंते हैं। यह ना दैना दैना साधे शब्द ग्याण विच भी बादा हों दे हैं। लेके 15 तक, नंबर वान दैना आजाओ। भुक दे विच्चो भी बेडा क करना है। बस इननों चंकी तरह समझो तेसनों भूखदे विच्चो ही याद करो। देखो बच्चों, फर्स्ट है उंगल करनी, मतलब दोश लाउना, अर्थ भी याद करना है और इस्था संटेंस भी बनाना है, बाग भी बनाना है इसता, उंगल करनी, दोश लाउना, बिना सबूत तो, किसे वाल उंगल नहीं करनी, चाही दी, समबर टू, उंगला ते नचाउना, अपनी मर्जी अनुसार कम करवाउना, उच्चे रुत्वे वाले अपसर, मतलब बड़े बड़े अपसर, अपने अधीन करमचारियां नुँ उंगला दे नचाउन दे हन, नेक्स पेस दे आजाओ, नमबर थ्री है, उग सुग मिलनी, मतलब पता लगना, उत्रा खंड विच आई, कुदर्ती आफ्ता कारण, के व्यक्तियां दी, उग सुग हजेब तक भी नहीं मिली, नमबर थ्री कुदर्ती आफ्तां दी है, पता ही नहीं चलता किन्ने आदमी जड़े है, जक्मी होया है, किन्ने नुकी होया है, कुछ भी पता नहीं लगता, नमबर फोर, उनलाउनी, उनलाउनी मतलब बदेरे कमाई करनी जा लुटना, तो उसी दोना दे विच्चो कोई एक मीनिंग करना है, के दुकानदार हर गाक दी, उनलाउन विच माहर हुन्दे हन, नमबर फाइब, असमान सिर्ते चुकना, बहुत रोला पाउना, लोगडाउन दे विच लग दे कि बच्चाने भी असमान सिर्ते चुक्या होना, बहुत रोला पांदे होनें करनाní बिच्च एदुवार वाले दिन जो दो बच्चे इकठे होके खेड़ दे हन, ता सारा अस मान सिर्थे चुक लेंदे हन पर तुसी रोलानी पाना कार विच अराम देना बैटने हैं अपने पेरेंट्स दी हर काम दे विच जड़िये हल्प करनी हैं इंडिपेंडेंट वनना है ते अपना पढ़ना लिखना है नमबर सिक्स आज कल करना टाल मटोल करना मतलब किसे गालनों टालना किरपाल मेरिया किताबां बापस करन लेई आज कल ही करी जा रहा है मतलब टाल रहा है बापस नहीं दे रहा नमबर सेवन अग दे पा होना बहुत महंगा होना आज कल हर चीज अग दे पा मिल दी है मतलब आजकल हार चीज जड़ी है बहुत ही महंगी मिलती है नमबर एट अखा उत्ते बिठाउना सतिकार करना आधर करना पंजाबी कार आए मेहमान नू अखा उत्ते बिठाउन दे हन नमबर नाइन अकल ते परदा पैना मत मारी जानी रमेश दी अकल ते अजीहा परदा पैया है कि यो बुरी संगत विच पैया गया है जोदो मत मारी जानी है इंसान नू अच्छे बुरी दी परख नहीं रेंदी ओदो बुरी संगत विच पैय जानी है नमबर टैन अखा पक जाना बहुत उडीक करनी बिदेशा बिच गई पुत्रा नू उडीक दिया मामा दिया अखा पक जान दिया है माता जी दे अका मीट जानम अगरों सुकवनत दी हालत दिनों दिन बिगड रही है 12 आटे विच लून होना मतलब काट गिन्ती विच होना जा काट मिकदार विच होना जो ओलीक है गिन्ती जा मिकदार दोना दिवीच उएक लिखना है काट गिन्ती विच होना पंजाब विच बोधियां बोधि कौन मतलब बुध तरम दे लोग पंजाब विच बोधियां दी गिन्ती आटे विच लून बराबर ही है नेक्स्ट नमबर थर्टीन इट कुते दा बैर होना बहुत दुश्मनी होनी सापते निवले विच इट कुते दा बैर होना है और जदो भीक दूझे नूँ देख दे है ते लड़ना शुरू कर दे है फोर्टीन इक आखनाल बेखना इको जेहा समझना मतलब सबनू बराबर समझना नो पार्शल दे अध्यापक सारे बच्चे नूँ इक आखनाल बेख दे हान मतलब जो अध्यापक है क्लास से बिच विचो सारे बच्चे नूँ बराबर समझना है नमबर फिफ्टीन इट नाल इट खड काउनी मतलब तबाह करना पुचाल बिच बढ़ियां बढ़ियां इमारता दी इट नाल इट खड काउन दी ताकत हुन दी है तो बच्चे ओ एसी साधे मुहाबरे तुसी इसनू चंगी तरह रीड भी करना है इसनू याद भी करना है इस तो बाद आसी करांगे और वीजन लेशन 3 दी शिरिगुरु अर्जन देव जी वाले चाप्टर दी उसनू तुसी चलो पहले और उसनू देखो यह है बेटा दी साधे रीवीजन लेशन 3 दी शिरिदा देशे दा शिरिगुरु अर्जन देव जी इसनू असी पहले असी lesson 3 जंगी तरह याद कर लाना है फिर इस question answer दे according तुसी एक test देना है जो अपने parents ने तो अपने parents नो चेक कर ले तुसी देना है और इसनों इक लिख के भी रखना है सब तो पहले देखो question number 1 है 8 लिखे शब्दा दे अर्थ करू प्रथा गुना अर्दास question number 2 है साड़कोल बाग बनाओ इर्का आगब बूला होना बारस question 3 खाली थामा परो गुरु जी डैश ते चलन बाले इंसान चन next संक्ता बीच डैश ती देख बरताई गई question 4 लिंग बदलो बच्चारो रिहा है number 5 बच्चन बदलो हवा चल रही है number 6 बहुँ भी कल्पी प्रेशन दे बिचो है प्रिथी चंद गुरु जी नाल की करदा सी option दे बिचा साड़कोल प्यार लडाई इर्का question number 7 है प्रेशन उत्तर first question है प्रिथी चंद अपने आपनु गुरु गद्दी दा बारस क्यों समझदा सी next है गुरु अर्जन देव जी ने केड़े केड़े महान काम किते so प्यारे बच्चेव तुसी मुहाबरे भी याद करने है एर वीजन भी करनी है okay students thank you have a nice day